अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, welcome back to N M food. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सभी खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ besan ka halwa की recipe, जिसे हम लेकर आए हैं आपके लिए। बेहद स्वादिष्ट ब्रेकफास्ट है ये। इसको आपको अक्सर ब्रेकफास्ट में लेना चाहिए। बहुत ही मज़ेदार और स्वादिष्ट रेसिपी है ये। अगर आप इस स्वादिष्ट रेसिपी को, स्वादिष्ट हलवे को बनाना चाहते हैं तो मेरी पूरी वीडियो को step by step follow कीजिएगा और वीडियो को स्किप नहीं करना है। कुछ खास ट्रिक के साथ मैं इस हलवे को लेकर आई हूँ आपके लिए। अगर आप उन ट्रिक्स को फॉलो कर लेते हैं तो आपका हलवा भी बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस रेसिपी को बनाने की। आइए देख लेते हैं इसके सबसे पहले Ingredients. यहाँ सबसे पहले हम इसके Ingredients देख लेते हैं। यहाँ मैंने 250 ग्राम बेसन लिया है और यहाँ मैंने chironji और pista लिया है। यहाँ मैं 250 ग्राम घी ले रही हूँ और 250 ग्राम ही मैंने Sugar ली है। यहाँ मैंने कद्दूकस कर लिया है गोले को। दो तरह से मैंने कद्दूकस किया है गोले को। ये देखिए, मैंने यहाँ पर कुछ kish ली है, कुछ बादाम लिए हैं, कुछ काजू लिए हैं और थोड़े से मैंने यहाँ पर मखाने लिए हैं। अगर आप चाहें तो बेसन के हलवे में आप अखरोट भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने 1 किलो पानी लिया है। ध्यान रहे 250 ग्राम बेसन, बेसन में हम 1 किलो पानी यूज़ करेंगे। यहाँ मैंने 1 किलो पानी को मैंने गैस पे रख दिया है पकने के लिए। और यहाँ मैं इसके अंदर सबसे पहले Sugar ऐड कर दूँगी। Sugar को हमें सिर्फ इसके अंदर मेल्ट करना है, इसकी हमें चाशनी नहीं तैयार करनी। सिर्फ चीनी हमारी इसमें पानी में अच्छे से घुल जानी चाहिए। यहाँ मैं रेड फूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो नेचुरल तरीके से भी इसे बनाया जा सकता है, पर मैं ज़्यादातर इसमें रेड फूड कलर का ही यूज़ करती हूँ। चलिए इसको हम धीमी आंच पर पकने देते हैं। जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाएगा, सबसे पहले आप इसको हाई फ्लेम पर पकाएं पानी को। जैसे इसमें एक उबाल आ जाए तो आप धीमी कर दें आंच को, ताकि ये पानी गर्म रहे। यहाँ मैंने एक चमचा घी ले लिया है। घी को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। सबसे पहले मैं इसके अंदर मखाने लाइट ब्राउन फ्राई करूँगी। आप चाहें तो जो ड्राई फ्रूट्स आप ले रहे हैं उन्हें भी ड्राई फ्रूट्स, उन ड्राई फ्रूट्स को भी घी में फ्राई किया जा सकता है, पर मैं सिर्फ मखाने ही फ्राई कर रही हूँ। इस तरीके से चलाते हुए धीमी आंच पर इसे हमें फ्राई कर लेना है। और यहाँ हमारे मखाने बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। चलिए इसको हम यहाँ से अब बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरी वीडियो को step by step पूरा देख लोगे तो आप भी बहुत ही बेहतरीन हलवा बना पाओगे। यहाँ मैंने थोड़ा सा और मैंने लिया है घी। ये देखिए, मैंने घी यहाँ पर बचा लिया है। 2 टेबल स्पून मैंने घी लिया है। और आज यहाँ पर मैं अब डाल दूँगी इसके अंदर बेसन, जो 250 ग्राम हमने बेसन लिया है। अब मैं यहाँ पर फ्लेम को बिल्कुल स्लो टू मीडियम कर दूँगी। स्लो टू मीडियम पर इसे हमें भूनना है कम से कम 30 मिनट। 30 मिनट तक इसे हम धीमी आंच पर भूनेंगे। ध्यान रहे, अगर आप फ्लेम को मीडियम कर दोगे तो इसके अंदर वो टेस्ट नहीं आएगा। बेसन की यही, बेसन के हलवे की ख़ास यही ट्रिक्स है कि आप इसको जितना धीमी आंच पर भूनते हो उतना ही टेस्ट इसका इंक्रीज़ होगा।
इंशाल्लाह आपका भी हलवा बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन और जायके से भरपूर बनेगा। ब्रेकफास्ट में अक्सर आपको इसको शामिल करना चाहिए। ये देखिए मैं इसको चलाते हुए चलाते हुए फ्राई कर रही हूँ। को हमें चलाते हुए फ्राई करना है, हाथ को रोकना नहीं है बिल्कुल भी, वरना ये कुछ कच्चा रह जाएगा, कुछ पक जाएगा, तो इसलिए हमें इसको चलाते रहना है। और यहाँ मैंने घी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा इसलिए रखी है ताकि इसके अंदर लम्स ना पड़े। अगर आप घी की क्वांटिटी कम रखते हैं तो इसके अंदर लम्स पड़ जाते हैं। चलिए अब मैं आपको इसकी एक और ख़ास बात बताती हूँ। अगर आप घी की क्वांटिटी कम रखते हैं तो इसके अंदर बाद में लम्स पड़ जाएंगे। आप इसमें कितना भी पानी डाल लें पर इसके लम्स घुलेंगे नहीं, इसलिए हमें पहले से ही सावधानी बरतनी है। घी हमें पहले से ही थोड़ा ज़्यादा लेना है। यहाँ मुझे बाद में घी डालने की ज़रूरत नहीं होगी, इसलिए मैंने पहले ही 250 ग्राम बेसन में मैंने 200 ग्राम घी का यूज़ किया है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। 250 ग्राम बेसन में मैंने 200 ग्राम घी का यूज़ किया है। ये देखिए मैं इसको चलाते हुए फ्राई कर रही हूँ। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मैं चाहती तो इस रेस इस हिस्से को मैं कट भी कर सकती थी, पर मैंने कट इसलिए नहीं करा क्योंकि मैं चाहती हूँ मेरी जो ऑडियंस है वो मेरे इस हलवे को अच्छे से देखे और इसको समझे, तभी आप भी परफेक्ट हलवा बना पाएंगे बेसन का। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ आप भी इस रेसिपी को इसी तरीके से बनाइएगा ज़रूर। हमें आधा घंटा हो चुका है, बेसन को हमने अच्छे से भून लिया है। देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। और हमने जो पानी था हमने गैस को बंद नहीं किया, हमने बिल्कुल स्लो फ्लेम पर उसको रखा हुआ है पकने के लिए। वो धीमी आंच पर पक रहा है। ध्यान रहे जब इसमें आप पानी पानी ऐड करोगे तब भी फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देना है, स्लो टू मीडियम नहीं करना है। बेसन को हमने स्लो टू मीडियम पर भूना है, लेकिन जब इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे तो फ्लेम को हम स्लो कर देंगे। अब इसके अंदर हम पानी ऐड कर रहे हैं, इसे हम चलाते हुए कुक करेंगे। फ्लेम को अगर हाई कर देंगे तब भी इसमें गांठें पड़ जाएंगी। यहाँ इस स्टेज पर आपको फ्लेम को स्लो रखना है और स्लो फ्लेम पर इसे हमें चलाते हुए ही कुक करना है। ये देखिए इसके अंदर गांठें बिल्कुल भी नहीं पड़ी हैं। अगर आप घी की क्वांटिटी कम रखते हैं तो इसमें गांठें फिर भी पड़ जाएगी, इसलिए आपको घी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी आपको मेरी रेसिपी मिल जाएगी। ऊपर जो आपको आई बटन दिखाई दे रहा होगा इसे भी क्लिक कीजिए और अपने मनपसंद की रेसिपी को चुनिए। अभी इसको हमें और कुक और कुक करना है। अभी ये परफेक्टली तैयार नहीं हुआ है। ये देखिए इसे हमने चलाते हुए कुक कर लिया है। अभी इसके अंदर थिकनेस आने लगी है।
मैं आपको एक और ख़ास बात बताऊं, जैसे ही ये गाढ़ा होने लगता है तो इस तरीके से इसके अंदर बबल्स आने लगते हैं। ध्यान रहे जब इसमें बबल्स आते हैं तो इसकी छींटें आप पर पड़ सकती हैं, इसलिए इसको ध्यान से चलाते हुए कुक करना है। इसके अंदर इस तरीके से तह बन जानी चाहिए। जब जब तक इसके अंदर तह नहीं बन जाती तब तक आपका हलवा बिल्कुल परफेक्टली बनकर तैयार नहीं होता, इसलिए इसके अंदर एक तह बन जानी बहुत ज़रूरी है। ये देखिए अब ये बिल्कुल परफेक्टली बनकर तैयार हो चुका है besan ka halwa. जब आप इसमें स्पून चला रहे हो और आपको दिख रहा है कि हाँ इसके अंदर एक लेयर बन रही है, तो समझ लीजिए आपका हलवा बिल्कुल परफेक्टली बनकर तैयार हो चुका है। चलिए अब इसके अंदर हम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। अब ड्राई फ्रूट्स की बारी है, इसके अंदर हम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे जो हमने लिए हैं। सबसे पहले इसके अंदर हम मखाने ऐड करेंगे, उसके बाद इसके अंदर हम गोला कसा हुआ ऐड करेंगे जो हमने गोला कसा हुआ है। धीरे धीरे हम इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड करते जाएंगे और इस तरीके से इसको हम मिक्स करते जाएंगे। ध्यान रहे, देखिए मैंने यहाँ पर अब गैस को बंद कर दिया है, गैस बिल्कुल भी ऑन नहीं है, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रहे हैं हम इसके अंदर। यहाँ मैंने कसा हुआ गोला ऐड कर दिया है, काजू ले लिए हैं मैंने, किशमिश डाल दी मैंने और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी chironji भी ऐड करेंगे इसके अंदर हम। और जब ये बिल्कुल परफेक्टली ठंडा हो जाएगा, थोड़ा सा जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको डिश आउट कर कर दिखाएंगे। ये देखिए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप ये besan ka halwa कब ट्राई कर रहे हैं, और अगर आप besan ka halwa बनाना जानते हैं तो मुझे अपना फीडबैक देना ना भूलें, ताकि मैं आपके लिए और भी बेस्ट रेसिपीज़ लाती रहूं। चलिए अब जो भी आप ड्राई फ्रूट्स खाना पसंद करते हैं वो ड्राई फ्रूट्स आप बेसन के हलवे में डाल सकते हैं। आप बेसन के हलवे में अखरोट भी डाल सकते हैं, जो आप ड्राई फ्रूट्स खाना पसंद करते हो। ऐसे ही शुरुआत कीजिए हर रोज़ हेल्दी ब्रेकफास्ट के साथ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी besan ka halwa है ये। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको मेरा ये besan ka halwa banane ka tarika बहुत अच्छा लगा होगा और आप भी बनाइए अपने घर वालों के लिए, अपने मेहमानों के लिए या फिर किसी ख़ास मौके पर बनाइएगा ज़रूर इस बेसन के हलवे को। बहुत ही टेस्टी besan ka halwa है ये। चलिए इसी के साथ मैं अब आपसे विदा ले लेती हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching and screen पर आने वाली वीडियो को भी देखना ना भूलें।